इंटर कॉंटिनेंटल कब की शुरुवात हो चुकी है और इस एडिशन का पहला मुकाबला लेपनान और वनवातू के बीच खेला गया जिसे लेपनान ने 3-1 के अंतर से अपने नाम किया मैच शुरू होने से पहले दोनों टीमों ने उडिशा रेलास्से में मारे गए लोगों के प्रति सम्वेदना जाहिर की और मैदान पर मौझूद हर एक जख्ती ने एक मिनट का मौन लगखा इसके बाद मैच की शुरुवात हुई इस मैच में लेबनान की टीम को फेवरेट माना जा रहा था क्योंकि इस टूनरमेंट में लेबनान सबसे हाइच खीफा रेंकिंग वाली टीम है तो वहीं वानवातू के पास experience की कमी काफी अधिक है अलांकि इसके बहुजूद वानवातू ने मैच में काफी अच्छा परफॉर्म किया और पहले हाफ में मुकाबला एकदम बराबरी का रहा खोई भी टीम गोल नहीं कर सकी लेबनान ने लगातार राइट और लेट फ्लैंक से आक्रमण किये लेकिन वानवातू का defense काफी उन्होंने लेबनान को गोल नहीं करने दिया अलांकि इस दौरान गर्मी से खिलाडी परिशान दिखाई दिये पहले हाफ में ही दो बार कूलिंग ब्रेक रखना पड़ा इस दौरान कुछ खिलाडी चक्कर खाकर गिरे भी इनमें से एक को इस्टेचर पर महरान से बाहर भ करना पड़ा अलांकि इसके बाद जब सेकेंड आप शुरू हुआ तो गर्मी थोड़ी कम हुई और इसके बाद दोनों टीमों ने अपने खेल में थोड़ी बहतरी दिखाई उन्-60 मिनट में लेबनान ने पहला गोल दागा ये गोल कॉर्णर किक पर आया था इसके एक ही म वानवातु को गोल करने से नहीं रोख सके इसके लगवग 10 मिनट के बाद लेबनान ने फिर से गोल किया और 2-1 से बड़ा थासिल कर ली अब इसके बाद लेबनान का दब्दवा साफ तोर पर देखने को मिल रहा था लेबनान ने दिखाया कि वो क्यूं कितनी अच्छी र अब में गोल करने के कई मौके कमाये थे कई एक तो ऐसा मौका भी था जब एकदम ओपन गोल में वो अपने शॉट को टारिगेट पे नहीं रख पाये थे आपको बता दें कि यह दार्विश्च का लेबनान के लिए पहला गोल है इस मैच में वानवातु की टीम को भले ही ह मिली हो लेकिन उनके जज़वे को सलाम करना पड़ेगा ऐसा इसलिए वानवातु की टीम भारत आ रही थी तो उन्हें अपने चार्टर फ्लाइट में कई परिशानियों का सामना करना पड़ा दरसल वानवातु के प्राडियों के कुछ सामान में सो गए जिनमें बलब्स औ और फुटबॉल के बूट सामिल है इसके लावा कुछ खिलाडी भी फ्लाइट नहीं ले पाए इस मैच में जब वानवातु की टीम खेल ने उतरी तो उनके बेंच पर सब्सिट्यूट के तोर पर केवल तीन ही खिलाडी मौजूद से ऐसे में आप अंदाजा लगा सकते है कि कितनी मुश्किलों के वीच वानवातू ने ये मैच खेला लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कहीं से भी इस बात का अंदाजा नहीं होने दिया कि उनके पास अनभो की कमी है या फिर ये टीम हालिया समय में ऐसे कुछ परिशानियों से गुजड़ी है और आपको ये